हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये हमारे प्यारे प्यारे से मैरीगोल्ड के फ्लावर बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और साथ में ही ढलती हुई सूरज की किरणें इनको और भी खूबसूरत कर रही हैं। इनका कलर बहुत ही खूबसूरत निकल कर आ रहा है इस टाइम। और देखिए रात होते देरी नहीं कि ये फितंगे बिल्कुल आने लगे हैं हमारे गार्डन में। तो चलिए आज के टॉपिक पे ध्यान देते हैं और मैं बताती हूँ आज का टॉपिक क्या है। आज का टॉपिक बहुत स्पेशल है, खास करके अगर आप टेरेस गार्डनिंग कर रहे हैं और आपको पॉट की बहुत दिक्कत हो रही है और आपको लगता है कि ऐसा क्या पॉट हम सेलेक्ट करें जिसमें रूट रॉट भी ना हो और प्लांट की रूट भी बहुत अच्छे से डेवलप हो और वो भारी भी ना हो। क्योंकि जब ऐसी कोई बात आती है रूट रॉट की और रूट्स को ऑक्सीजन मिलने की, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है टेराकोटा पॉट की या मिट्टी के गमले जिसको हम बोलते हैं, उनके बारे में हमारे दिमाग में आता है। पर वो इतनी हैवी होते हैं और इस कदर वो पानी से ख़राब होने लगते हैं कि हर साल हमें उनको चेंज करना पड़ता है। उसी का आज बेस्ट सोल्यूशन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं वो है क्या चीज़। तो देखिए फ्रेंड्स, जिसकी मैं बात कर रही थी वो है ये। ये हमारे grow bags बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के बने हुए हैं और बहुत ही यूनिक तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं, जिससे कि आपके प्लांट्स की जो रूट्स है उनको एयर भी अच्छे से मिल सके और उनको रूट रॉट ना हो, प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी सी रहे। और देखिए काफ़ी हैंडी भी है, आप बड़े से बड़ा प्लांट लगा दीजिए और यहाँ से उठाने के लिए भी है। और ये करीबन देखिए बहुत ज़्यादा डेप्थ है, अगर आप इसमें चाहें तो कोई भी फ्रूटिंग प्लांट्स लगा सकते हैं, बड़े से बड़ा प्लांट आप इसमें ग्रो कर सकते हैं कोकोपीट के साथ में। और इसको आप terrace garden में अगर आप रखते हैं तो बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं होगा और बहुत ईजिली आप फ्रूटिंग प्लांट का एंजॉय कर सकते हैं, फ्रूट्स का एंजॉय कर सकते हैं। तो ये करीबन मेरा चौबीस इंच का है और ये देखिए, नहीं ये अट्ठारह इंच का है, सॉरी ये अट्ठारह इंच का है। तो देखिए काफ़ी बड़ा प्लांट है, प्लांटर है ये हमारा। और सबसे छोटा प्लांटर देखिए एक ये है, इसमें आप सीजनल फ्लावर बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। और ये दस इंच का है, सीजनल के लिए काफ़ी अच्छा है फ्लावरिंग प्लांट अगर आप grow bag में लगाना चाहते हैं। और ये देखिए ये सोलह इंच का है, ये देखिए बहुत ही अच्छा है। मुझे ये जो है पॉट लगे एज अ terrace garden में या फिर जो ग्राउंड गार्डन में भी अगर आप गमले वगैरह नहीं रखना चाहते हैं, बार बार उनको रूट रॉट का प्रॉब्लम होता है, उनमें पानी का लीकेज होने लगता है, उसमें से पानी अच्छे से पा, पास आउट नहीं होता है, उन सब का बेस्ट सोल्यूशन है ये, क्योंकि ये कपड़े मटेरियल से बना हुआ है तो बहुत ईजिली जितना पानी आपकी मिट्टी को नीड होगा वो लेगा और बाकी सारा इसमें से निकल जाएगा। इसी तरीके से देखिए एक ये भी है, ये चौकोर वाले हैं, तो देखिए लंबाई चौड़ाई में है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। बस इसमें आपको ना देखिए ये जगह दिया हुआ है, यहाँ से आपको पाइप लगानी पड़ेगी और आप इसमें बहुत आसानी से पालक, धनिया, मेथी इस टाइम ग्रो कर सकते हैं। और या फिर चाहें कोई फ्लावर ब्रेड बेड बनाना तो वो भी आप इसमें बना सकते हैं। कोई भी ड्रेनेज होल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ड्रेनेज होल नहीं करेंगे तो मिट्टी इसमें से बिल्कुल भी बाहर नहीं आने वाली है। कई लोगों के कमेंट रहते हैं कि मेरी गमलों से मिट्टियाँ निकल जाती हैं, क्योंकि गमलों से मिट्टियाँ इसीलिए निकलती हैं क्योंकि उसमें हम होल देते हैं, कहीं ना कहीं वो पानी के साथ में थोड़ी बहुत मिट्टी बाहर आती ही है। अगर आप इस तरीके के grow bag यूज़ करते हैं तो इसमें से मिट्टी कभी भी बाहर नहीं आती, सिर्फ और सिर्फ आपका पानी बाहर आता है। और रूट्स को भी ऑक्सीजन अच्छे से मिलती है क्योंकि यहाँ से हवा जब अंदर जाएगी तो रूट्स में भी अच्छे से ऑक्सीजन जाएगी। तो ये मैंने कहाँ से लिया, ये तो एज आ मुझे गिफ्ट आए हैं और मैं इसका और भी पैक मंगाने वाली हूँ। तो आप लोग भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका मैं नंबर दे रही हूँ, साथ में ही साथ में यहाँ स्क्रीन पे भी नंबर मेंशन कर रही हूँ। आप चाहें तो हर साइज़ के आप इनसे grow bag मंगवा सकते हैं। अपने सीजनल सीजनल प्लांट लगाने हो तो सीजनल प्लांट के हिसाब से मंगवाइए और सालों साल ये चलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स मुझे ना एक चीज़ आपको बतानी, बस एक चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आप टेरेस गार्डनिंग कर रहे हैं इन grow bags के साथ में, तो इन grow bags को ना बिल्कुल अपने टेरेस पे देखिए इस तरीके से मत रखिए। मतलब जैसे आपने बस जस्ट इस तरीके से ग्रो bag रखे और इसी में मट्टी भर के आ, आपने रख दिया, तो ये मत करिएगा। उससे होगा क्या ना, पानी देंगे तो धीरे धीरे यहाँ पे पानी जो है थोड़ा बहुत कलेक्ट रहेगा और वो धीरे धीरे आपकी यहाँ छत को सीलन देगा। तो इस बात से बचने के लिए इसका बेस्ट सोल्यूशन है कि आप इसके साइज़ का थोड़ा सा स्टैंड बनवाइए। जैसे कि मैं हर प्लांटर को अपने स्टैंड पर रखती हूँ, तो आप इनको भी स्टैंड पर रखेंगे ना तो बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन आपका मिल जाएगा आपको टेरेस गार्डनिंग पे आ, कम वीट के साथ में गार्डनिंग करने के लिए। तो फ्रेंड्स बिल्कुल अगर हो सकता है कि मैंने काफ़ी अच्छा इसको पसंद किया है और आप लोग भी को भी अच्छा लगा होगा, तो बिल्कुल आप लोग भी इनसे परचेज़ कर सकते हैं। मैं लिंक आपको और इनका फ़ोन नंबर सब कुछ डिटेल में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ही इनको कॉल करके ये grow bags मंगा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको ये टॉपिक्स मेरा पसंद आया होगा और साथ में मेरे grow bag भी पसंद आए होंगे। खैर मैं इनको terrace garden में नहीं रखने वाली हूँ, मैं इनको अपने आ, जो ग्राउंड गार्डन है ना वहाँ पे लगाने वाली हूँ। बड़े बड़े से ट्री लगाऊंगी मैं इसमें, तो आपको भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.